आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में। अगर आप व्हाट्सएप पे दिन रात वीडियोस देखते रहते हैं, चाहे आप शॉर्ट्स भी देख रहे हों या फिर कोई नॉलेजेबल वीडियो देख रहे हों या फिर कोई इंटरटेनमेंट के पर्पज़ से कोई वीडियो देख रहे हों और आप कुछ वीडियो देखते हैं और उसी में आपका जो इंटरनेट का जो डाटा है वो सारा का सारा ख़त्म हो जाता है और इस कारण से आप काफ़ी परेशान हो जाते हो, क्योंकि जब डाटा ही नहीं बचा है तो फिर आप बहुत सारे काम नहीं कर पाते होंगे। जैसे कि आपको अगर आप यूट्यूब पे स्टडी करते हैं यानी कि ऑनलाइन क्लासेस करते हैं तो फिर आपको क्लासेस करने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा होगा। तो ऐसे में आप कोई ऐसा सॉल्यूशन चाहते हैं कि आपका ये जो यूट्यूब का जो डाटा ईटिंग प्रॉब्लम है ये आप सॉल्व कर सकें, तो फिर आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से अगर आपका यूट्यूब बहुत ही ज़्यादा डाटा खा रहा है, आप कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं और उस वीडियो के ज़रिए आपका यूट्यूब बहुत ही ज़्यादा डाटा खा रहा है, तो फिर आप कैसे इस सिचुएशन को हटा सकते हैं और कैसे आप ज़्यादा डाटा खाने का जो ये समस्या है इससे आप निजात पा सकते हैं। तो ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखते रहना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो यूट्यूब का डाटा ईटिंग प्रॉब्लम जो है उसे सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले अपने यूट्यूब ऐप में आ जाना है। अपने यूट्यूब ऐप में आने के बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे में एक लाइब्रेरी का एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, जो कि आपका राइट साइड के लोअर कॉर्नर में आपको दिख रहा होगा। आपको सिंपली उसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने एक नया इंटरफेस आता है और यहाँ पर आपको जहाँ पर सबसे ऊपर में राइट साइड कॉर्नर में आपको जहाँ पे एक डीपी का आइकन दिख रहा है, आपको सिंपली उस आइकन के ऊपर टैप करना है। उसके ऊपर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स का एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करना है। आप जैसे ही सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं वैसे ही सेटिंग वाला पेज खुल जाता है। इस पेज के खुलने के बाद आपको यहाँ पर डाटा सेविंग नाम से एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, जो कि सेकंड नंबर पे है। आपको सिंपली इस ऑप्शन के ऊपर टैप करना है। इसके ऊपर टैप करते ही आपको यहाँ पर सबसे ऊपर में एक data saving mode नाम से एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली इस ऑप्शन को, इस ऑप्शन के बगल में जो बटन दिया हुआ है उसके ऊपर आपको टैप करना है और इस ऑप्शन को इनेबल कर देना है। आप जैसे ही इस ऑप्शन को इनेबल करेंगे वैसे आपका जो यूट्यूब में है data saving mode ऑन हो जाता है और इस कारण से आपका जो यूट्यूब है वो अब ज़्यादा डाटा नहीं खाएगा, चाहे जो भी वीडियो आप प्ले करें। और यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में आपको थोड़ा सा चेंजेस कर लेना है, नहीं तो अगर आप किसी का वाईफाई इस्तेमाल करेंगे तो फिर किसी का भी वाईफाई इस्तेमाल करते हुए आप अगर कोई वीडियोस देखेंगे तो फिर उस केस में आपका जो डाटा है, यानी कि जिससे आप वाईफाई लिए हुए हैं उसका जो डाटा है वो बहुत ही ज़्यादा और तुरंत ही वो ख़त्म हो जाएगा।
तो फिर इससे निजात पाने के लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा सेटिंग में आपको चेंजेस करने होंगे। जहाँ जहाँ पर आपको वाईफाई का ऑप्शन दिख रहा है इस डिफ़ॉल्ट सेटिंग वाले सेक्शन में, वहाँ पर आपको जो ब्लू बटन है उसके ऊपर टैप करके इसे ग्रे कर देना है और इसे डिसेबल कर देना है। आप जैसे इसे डिसेबल कर देंगे वैसे ही आपका जो वाईफाई में ज़्यादा डाटा खाएगा वो प्रॉब्लम नहीं होगा और उससे भी आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, यानी कि निजात मिल जाएगा। और इस तरह से आप ये समझ गए होंगे कि आप किस प्रकार से यूट्यूब में जो data saving mode है उसे आप ऑन कर सकते हैं और आपका जो यूट्यूब में ज़्यादा डाटा ईटिंग का जो प्रॉब्लम है उससे आप कैसे निजात पा सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम रखते हैं बस यहीं तक, मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में।